नमस्कार, मैं संजीव कुमार। आज प्रेरित जीवन जीना आपकी परम पुकार, जिसके रचनाकार हैं डॉक्टर वेन डब्ल्यू डायर। इसके तीसरे अंश को संक्षेप में प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा हूँ। Your ultimate calling, living and inspired life. अनुवादक हैं दिनेश मालवी जी। जब हमारा आत्मा के साथ सामंजस्य होता है तो हम बिल्कुल ईश्वर की तरह होते हैं। इसलिए हमारी इच्छाएँ भी वैसी ही होती हैं। लाओ रसेल का उद्धरण। आप बहुत गहरी इच्छा के साथ जो कुछ भी करते हैं, ईश्वर उसमें आपकी मदद करता है। वह अपने द्वारा उन्हें प्रकट करने के लिए जितना प्रयास करेगा, वह उतना ही ऐसा करेगा। किसान, माली या वनकर्मी इस बात को जानते हैं। उन्हें मालूम होता है कि उनके द्वारा किए गए कम कार्य का प्रकृति से कम परिणाम और ज़्यादा किए गए काम का परिणाम ज़्यादा आएगा। जितना देते हैं उतना ही मिलता है। आप प्रकृति की जितनी सेवा करेंगे वह उतना ही मेवा देगी। राल्फ वाल्डो एमर्सन का महत्वपूर्ण प्रश्न। हम महानता के बहुत निकट हैं। एक और कदम बढ़ाने पर हम सुरक्षित हैं। क्या हम एक छलांग नहीं लगा सकते? छह हजार साल पुराने दर्शन भी आत्मा के सूक्ष्म और गूढ़ रहस्यों की खोज नहीं कर पाए।
प्रयोगों का सारा विश्लेषण करने के बाद हमेशा कोई ऐसा बहुत सूक्ष्म तत्व बचा रह जाता है, जिसे नहीं समझा जा सकता है, जिसे नहीं समझा जा सका है। मनुष्य एक प्रवाह है जिसका स्रोत छिपा हुआ है। हमारा अस्तित्व कहाँ से आता है, हमें नहीं पता। मैं हर पल यह कहने को विवश हूँ कि घटनाओं की उत्पत्ति को मैं जितना समझ पाता हूँ, वह उससे कहीं अधिक होती है। Ralph Waldo Emerson. भारत के महान दार्शनिक रमण महर्षि ने एक बार कहा, पहुँचने के लिए कोई लक्ष्य नहीं है, हासिल करने के लिए कुछ नहीं है। तुम आत्मा हो, तुम सदा अस्तित्व में हो, यही वास्तविक प्रेरणा है। प्राचीन फारसी कवि उमर खय्याम के अनुसार भी हमें प्रेरित होने के लिए अन्य किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। यह अभी और यहीं मौजूद है। वे लिखते हैं, उस दिन को भूल जाओ जो तुम्हारे अस्तित्व से अलग हो गया है। कल के बारे में सोचकर खुद को परेशान मत करो। जो अब नहीं रहा उसके बारे में मत सोचो। इसी पल में खुशी से जियो और अपनी ज़िंदगी को जाया मत करो। एक प्राचीन सूत्र है जो इस प्रकार है, यदि आप सचमुच ईश्वर को हंसाना चाहते हैं तो उन्हें अपनी योजना बता दें, अर्थात सब कुछ आपके शेड्यूल के अनुसार नहीं होगा। किसी भी व्यक्ति को बदलने के लिए सिर्फ उसकी अपने बारे में समझ को बदलना ज़रूरी है। अब्राहम मास्लो।
आप मूल अस्तित्व हैं। आप ईश्वर के सार तत्व का एक विशिष्ट अंश हैं। आप में ईश्वर का कुछ भाग मौजूद है। फिर आप अपने उत्तम जन्म से अनभिज्ञ क्यों हैं? आपके भीतर एक ईश्वर है। दुर्दशा में जी रहे अभागे मनुष्य उसके बारे में कुछ नहीं जानते। एपिक्टेटस। मैं कौन हूँ? यही बड़ा प्रश्न है। हमारे पास जो है, हमने जो हासिल किया है, हम जो अर्जित करते हैं और हमारे बारे में दूसरे लोग जो सोचते हैं, उसी को अपनी पहचान बना लेते हैं। अपने मूल स्वरूप से हमारा संपर्क टूट गया है। उपर्युक्त प्रश्न का उत्तर है, मैं ईश्वर तत्व का, मैं ईश्वर तत्व का एक विशिष्ट अंश हूँ। हमारी अपने प्रति समझ यह होगी कि हम एक ऐसे आध्यात्मिक जीव हैं जो सभी सीमाओं से मुक्त है। उसे विश्वास है कि उसे हर पल दिव्य मार्गदर्शन प्राप्त हो रहा है। अगर हम वास्तव में अपने दिव्यांश होने का बोध हो, यदि हमें वास्तव में अपने दिव्यांश होने का बोध हो तो हम अपने रोज़मर्रा के जीवन में कैसे सोचेंगे और करेंगे? स्पष्ट है कि हमारे जीवन में किसी का भी तिरस्कार करने का कोई स्थान नहीं होता, क्योंकि हमें अपनी योग्यताओं के विषय में कोई शंका नहीं होगी। हम अपने शरीर का सम्मान करेंगे और उसका ध्यान रखेंगे। दिव्य रचना रचनाकार को धन्यवाद देंगे। हमें आश्चर्यचकित करने वाली हर चीज़ दिव्यता का प्रमाण है, जो हमारी समझ की ओर संकेत कर रही है, जिसका संबंध हमारी आत्मिक पुकार से है। वह विचार इस विराट ब्रह्मांड की ऊर्जा का स्पंदन है।
यदि कोई चीज़ सचमुच हमें आकर्षित करती है और हम उत्साहित अनुभव करते हैं तो यह संभवतः और भी अधिक बड़ा स्पंदन है। धन्यवाद, नमस्कार। शेष अगले अंक में। मैं संजीव कुमार।